Hello everyone, welcome to tech sharmit. आज के सेशन में हम medical terminology से रिलेटेड कुछ और ऐसे प्रीफिक्सेस डिस्कस करेंगे जो डिनोट करते हैं बॉडी पार्ट को। ठीक है, इससे पहले वाले सेशंस में भी हमने ऐसे टॉपिक ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ये उसी के कंटिन्यूएशन में पार्ट 21 है। ठीक है, तो हम वही प्रोसेस यहाँ भी फॉलो करेंगे। सबसे पहले मैं आपको कुछ prefix और उनका मीनिंग बताऊंगा, और जब आप उस चीज़ में कंफर्टेबल हो जाओगे, जब वो चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, उसके बाद में हम उससे रिलेटेड कुछ एग्जांपल्स भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि एग्जाम्पल बिना आप लोगों को उतना क्लैरिटी नहीं आएगी जिससे आप किसी भी terminology को आइडेंटिफाई कर पाओ। एट द एंड हमारे को करना यही है कि या तो कोई इंटरव्यू में कोई क्वेश्चन मिलता है या कोई एग्जाम के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो तो वहाँ पे आपको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए कि वो terminology क्या इंडिकेट कर रही है। तो उसके लिए एग्जाम्पल्स वॉक थ्रू करना बहुत इंपॉर्टेंट है। इवन मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप इसके बाद भी और भी एग्जाम्पल्स को रेफर करें, जिससे आपकी प्रैक्टिस होती जाएगी। ठीक है, तो जो डायरेक्टली ये सेशन देखते हैं उनके लिए मैं फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ prefix क्या होता है। Prefix एक ऐसा वर्ड होता है जो किसी भी medical terminology के स्टार्टिंग में लगता है और वहां से कोई ना कोई इंफॉर्मेशन को डिनोट करता है, रिप्रेजेंट करता है। तो उसको हम क्या बोलेंगे, medical terminology prefix. Medical terminology तो हो गई पूरी कंप्लीट टर्म, और उसका एक पार्ट हो गया prefix जो स्टार्टिंग में होता है। जो भी वर्ड स्टार्टिंग में है, जो कोई इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है, उसको हम बोलेंगे medical terminology prefix. ठीक है, अब स्टार्ट करते हैं सेशन। तो पहला prefix है हमारे पास आर्थर या Arthr/o। आर्थर या Arthr/o ये किससे रिलेटेड होता है? जब भी आपको कोई जॉइंट है ना, कोई भी जॉइंट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी हो तो उस केस में हम terminology के साथ में prefix यूज करेंगे आर्थर या फिर Arthr/o, आर्थर या फिर Arthr/o। तो ये तो क्लियर हो गया कि जब भी कोई डिस्कशन होगा जॉइंट से रिलेटेड तो उस केस में हम आर्थर या फिर Arthr/o का यूज करेंगे। ठीक है, और जैसा मैंने बताया कि prefix स्टार्टिंग में लगता है, तो आप इन सब एग्जांपल्स में देखोगे कि स्टार्टिंग में कुछ आर्थर या Arthr/o आपको मिलेगा और वही इंफॉर्मेशन डिनोट करता है जॉइंट को। ठीक है, पहला एग्जांपल देखते हैं, अर्थराइटिस। अर्थराइटिस का मतलब क्या होगा? इन्फ्लेमेशन ऑफ द जॉइंट। जब जॉइंट्स में इन्फ्लेमेशन हो जाता है तो उस कंडीशन को किससे डिनोट किया जाता है? अर्थराइटिस से। अर्थराइटिस एक कंप्लीट terminology है जिसमें आर्थर जो है वो हमारा prefix है जो डिनोट कर रहा है जॉइंट्स को। ठीक है, उसी तरह से अगर आप सेकंड एग्जांपल देखोगे जो है आर्थ्रोस्कोपी। आर्थ्रोस्कोपी ये क्या होता है? ये एक ऐसा प्रोसेस होता है जहां पे लिखा है a minimally invasive surgical procedure to visualize and treat problem inside a joint. तो ये हो सकता है कि किसी भी पेशेंट को जॉइंट्स में कोई प्रॉब्लम है तो उस केस में क्या होता है, कोई सर्जिकल प्रोसीजर परफॉर्म किया जाता है, किस लिए? उसको विजुअलाइज करने के लिए कि प्रॉब्लम क्या है या फिर प्रॉब्लम का ट्रीटमेंट के लिए। दोनों केस में हम इस स्कोपी का यूज करते हैं जिसको बोलते हैं आर्थ्रोस्कोपी।
तो इस स्कोपी में या तो हम डिजीज़ को विजुलाइज करने के लिए ये प्रोसीजर परफॉर्म करते हैं या फिर उस डिजीज़ का प्रॉपर ट्रीटमेंट देने के लिए, क्योंकि पहले विजुलाइज होगा, ये एक तरह से पार्टी हो गया, पहले विजुलाइज करेंगे किसी भी डिजीज़ को, फिर उसका ट्रीटमेंट करेंगे। तो उस प्रोसेस को क्या बोलेंगे, आर्थ्रोस्कोपी। और जैसा कि डिस्कशन जॉइंट्स के बारे में, तो हमने prefix यूज किया है Arthr/o, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल है हमारे पास आर्थ्रोग्राम। अब जो लोगों ने पहले वाले सेशंस देखे उनको पता होगा कि ग्राम भी कहीं ना कहीं जब भी यूज होता है, ऑल्दो ये prefix नहीं है, बट जब भी ये यूज होता है कहीं ना कहीं इमेजिंग से रिलेटेड डिस्कशन है, है ना। तो ऐसे ही एग्जाम्पल प्रैक्टिस करते करते अभी तक जैसे हमने 20 सेशंस कवर किए तो सब में हमने कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल डिस्कस किए, तो उससे आपको एक आइडिया होने लगा है अब कि हाँ ये टर्मिनोलॉजी आ रहा है या ये prefix सफिक्स आ रहा है तो उसका ये मीनिंग होता है, ठीक है। तो आर्थ्रोग्राम में क्या है, an x-ray image of a joint taken after injection of a contrast medium, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जॉइंट का एक एक्सरे लिया जाता है by injecting the contrast medium, कोई एक, कोई भी एक कॉन्ट्रास्ट मीडियम इंजेक्ट किया जाता है बॉडी में और उसके बाद में जॉइंट्स का एक्सरे लिया जाता है। तो उस पूरे प्रोसेस को हम बोलेंगे आर्थ्रोग्राम, जो डिनोट कर रहा है prefix Arthr/o और उससे इंफॉर्मेशन मिल रही है जॉइंट के बारे में, ठीक है। वैसे ही अगर नेक्स्ट एग्जांपल देखें तो वो है आर्थ्रोलेजिया, आर्थ्रोलेजिया जिसका मीनिंग है जॉइंट पेन विदाउट इन्फ्लेमेशन। इस कंडीशन में क्या होता है, जॉइंट्स में पेन होता है और एथराइटिस भी नहीं होता, है ना, कोई, कोई भी तरह का इन्फ्लेमेशन नहीं है बॉडी में, बट फिर भी जॉइंट में पेन रहता है, तो उस कंडीशन को बोला जाता है आर्थ्रोलेजिया, ठीक है। तो अब इन सब एग्जांपल्स को अगर हम वापस से वॉक थ्रू करेंगे तो हमें एक कॉमन चीज मिलेगी, वो है जॉइंट। कहीं ना कहीं हम जॉइंट से रिलेटेड डिस्कशन कर रहे हैं, या तो इन्फ्लेमेशन ऑफ जॉइंट है, या कोई इमेजिंग है जॉइंट का, जॉइंट का, या फिर प्रोसीजर हो रहा है किसी भी जॉइंट के ऊपर। तो उन सब में जो कॉमन टर्म है वो है जॉइंट, जिसको डिनोट किया जाता है आर्थर या फिर Arthr/o से, ठीक है। तो ये था फर्स्ट prefix. नेक्स्ट prefix देखते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास बक या बको, जिसको रिप्रेजेंट करते हैं किस, अ, क्या इंफॉर्मेशन शो करता है, ये चीक से रिलेटेड इंफॉर्मेशन शो करता है बक, ठीक है। जब भी कोई डिस्कशन हो चीक से रिलेटेड तो उस केस पे हम prefix का यूज करेंगे बक। पहला एग्जांपल है बकल मुकोसा। बकल मुकोसा का मीनिंग क्या होता है, the moist lining of, of the inside of the cheeks. जब चीक्स के इनसाइड लाइन, इनसाइड पार्ट पर, इनर पार्ट पर एक मॉइस्ट लाइनिंग आ जाती है तो उसको हम क्या बोलते हैं, बकल मुकोसा, ठीक है। तो यहाँ पे भी जो डिस्कशन हो रहा है वो किससे रिलेटेड हो रहा है, चीक्स से रिलेटेड।
फिर एक प्रोसेस होता है जिसको हम बोलते हैं बकल स्वैब। बकल स्वैब क्या होता है? इस प्रोसेस में एक collection of collection method using a swab to obtain samples from the inner inside of the cheek. जब चीक के इनसाइड से कोई भी सैंपल कलेक्ट करना होता है तो उस प्रोसेस को हम किससे परफॉर्म करते हैं? बकल स्वैब से। उसमें क्या होता है, एक स्वैब को यूज किया जाता है सैंपल्स को लेने के लिए इनसाइड ऑफ चीक्स के। चीक्स के अंदर के जो सैंपल्स होते हैं वो बकल स्वैब से कलेक्ट किए जाते हैं। फिर जो नेक्स्ट एग्जांपल है वो हमारे पास है बक्सीनेटर मसल। अब बक्सीनेटर मसल क्या होता है? बक्सीनेटर मसल एक facial muscle located in the cheek. Cheek के ऊपर एक ऐसी मसल्स होती है responsible for compressing the cheeks against the teeth. तो वो क्या करता है, टीथ के अगेंस्ट जब कोई भी चीक को कंप्रेस किया जाता है टीथ के अगेंस्ट पे, तो उसको कौन हैंडल करता है, कौन रिस्पॉन्सिबल होता है? वो फेशियल मसल रिस्पॉन्सिबल होती है, जिसको हम क्या बोलते हैं, बक्सीनेटर मसल। बक्सीनेटर मसल की ही हेल्प से कोई भी चीक को कंप्रेस किया जाता है टीथ के अगेंस्ट में, तो उस मसल्स को हम बोलेंगे बक्सीनेटर मसल। और जब भी बक्सीनेटर की बात हो रही है तो वहां पे prefix क्या यूज हो रहा है, बक, जो डिनोट कर रहा है चीक को, ठीक है। फिर आता है बकोलिंगुअल। बकोलिंगुअल का मतलब क्या हुआ, pertaining to both the cheek and the tongue, ठीक है। तो इस तरह की इंफॉर्मेशन किससे मिली हमें, बक से, जो रिप्रेजेंट कर रहा है चीक को। अब इन सब एग्जांपल्स को अगर फिर से वॉक थ्रू किया जाएगा तो वहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन कॉमन मिलेगी, वो है चीक। कहीं ना कहीं हम चीक से रिलेटेड डिस्कशन कर रहे हैं, वो हो सकता है most moist lining inside the cheek, swab related to cheek for collecting the sample, या फिर हो सकता है फेशियल मसल जो लोकेटेड है कहाँ पे, चीक पे, और pertaining to both cheek and tongue, तो उस केस में बकोलिंगुअल टर्म का यूज होता है। तो जो कॉमन चीज मिली वो मिली चीक। तो ऐसे ही अगर आप और भी एग्जांपल्स वॉक थ्रू करोगे तो आपको पता चलेगा कि जहाँ भी बक कीवर्ड का यूज हो रहा है वो यूज हो रहा है चीक को डिनोट करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट prefix है हमारे पास ब्रॉक, ब्रॉन्क या ब्रॉकनी, ठीक है। इसको कब यूज किया जाता है, जब भी आपको डिनोट करना है ब्रॉकनस को। तो ब्रॉकनस को डिनोट करने के लिए हम इस prefix का यूज करते हैं। एग्जाम्पल देखते हैं। पहला है ब्रोंकाइटिस। ब्रोंकाइटिस का मतलब होता है इन्फ्लेमेशन ऑफ ब्रोंकियल ट्यूब। तो जब भी ब्रोंकियल ट्यूब में कोई इन्फ्लेमेशन होता है उसको डिनोट किया जाता है prefix terminology ब्रोंकाइटिस से, जो किससे बना है, ब्रॉक prefix से बना है, जो डिनोट कर रहा है ब्रॉकनस को। फिर हमारे पास आता है ब्रोंकाइक्टेसिस। ब्रोंकाइक्टेसिस जिसका मीनिंग है abnormal dilation of the bronchi, ठीक है। तो यहाँ भी कहीं ना कहीं ब्रोंकनी से रिलेटेड डिस्कशन है। और थर्ड एग्जांपल अगर आप देखोगे तो थर्ड एग्जांपल है पर्टेनिंग टू और रिलेटेड टू द ब्रोकनीज। तो सब में वही कॉमन चीज मिलेगी जो है ब्रॉक, ब्रोकनी, ब्रोकनी या ब्रोकनस।
तो जहाँ भी डिस्कशन ब्रोकनस के अराउंड होगा वहाँ पे आपको prefix मिलेगा ब्रॉक या ब्रॉकनी। जैसे लास्ट एग्जांपल देखोगे ब्रॉकनाई, ब्रॉकनिकुलर, इसका मतलब क्या है? रिलेटिंग टू द ब्रोकनिकोलस, ब्रोकनिक्यूलस, ठीक है। तो यहाँ भी वही एक चीज कॉमन है। तो इस सेशन में हमने तीन prefix डिस्कस किए। पहला हमने डिस्कस किया आर्थर, दूसरा डिस्कस किया बक और फिर ब्रॉकनी। ये सब कोई ना कोई इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हैं किसी बॉडी पार्ट से रिलेटेड, ठीक है। तो इस सेशन के लिए इतना ही था। और आज का जो क्वेश्चन है वो ये है कि what information is provided by the prefix N G और Arthr/o। ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो अगर आपको इसका आंसर नहीं आइडेंटिफाई हो रहा तो आप पहले वाला सेशन देख सकते हो, वहाँ पे हमने इसको डिटेल में डिस्कस किया है। और अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप इसका आंसर कमेंट सेक्शन में पुट कर सकते हो, जिससे बाकी लोग भी उसको रेफर कर पाए। इस सेशन के लिए इतना ही था। नेक्स्ट सेशन में बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching tech sharmit.